Welcome to EduTechLearners। आज की हमारी वीडियो HP GK से रिलेटेड रहेगी, जिसमें हम HP River System से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये एक जीके प्रैक्टिस टाइप वीडियो है जिसमें आप अपना जीके लेवल खुद चेक कर सकते हैं on the basis of your answers. Video से रिलेटेड कोई भी फीडबैक आप कमेंट सेक्शन में छोड़ सकते हैं। जो आज का पहला प्रश्न है, हिमाचल में मुख्य कितनी नदियां बहती है? तो हिमाचल में मुख्य पांच नदियां ब्यास, चिनाब, रावी, सतलुज, यमुना बहती है। सेकंड, हिमाचल की किस नदी में पानी की मात्रा सबसे अधिक है? तो जो हिमाचल में चिनाब नदी बहती है उसमें पानी की मात्रा सबसे अधिक है, यानी कि जल घनत्व की दृष्टि से हिमाचल की सबसे बड़ी नदी जो है वो चिनाब नदी है। क्वेश्चन नंबर थ्री, हिमाचल में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। तो जो सतलुज नदी है वो हिमाचल में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, यानी कि लंबाई की दृष्टि से सबसे लंबी नदी जो है वो है सतलुज नदी, जिसकी लंबाई 320 किलोमीटर है। फोर्थ क्वेश्चन, बसपा किस नदी की सहायक नदी है? तो जो बसपा नदी है वो सतलुज नदी की सहायक नदी है। फिफ्थ क्वेश्चन, ब्यास नदी कांगड़ा जिले को छोड़कर किस राज्य में प्रवेश करती है? तो ब्यास नदी कांगड़ा जिले को छोड़कर पंजाब राज्य में प्रवेश करती है। कांगड़ा के मीरथल नामक स्थान पर पंजाब में प्रवेश करती है ब्यास नदी। सिक्स्थ क्वेश्चन, सतलुज नदी किस स्थान में शिमला जिले में प्रवेश करती है? तो सतलुज नदी जो है वो चोरा नामक स्थान से शिमला जिले में प्रवेश करती है। नेक्स्ट है, रावी नदी का वैदिक नाम क्या है? तो पुरुषनी जो है वो रावी नदी का वैदिक नाम है। हिमाचल में बहने वाली सबसे छोटी नदी है। तो जो हिमाचल में बहने वाली सबसे छोटी नदी है वो है यमुना नदी, और हिमाचल में बहने वाली सबसे लंबी नदी जो है वो है सतलुज नदी। नेक्स्ट है, यमुना नदी हिमाचल छोड़कर किस राज्य में प्रवेश करती है? तो यमुना नदी हिमाचल को छोड़कर हरियाणा राज्य में प्रवेश करती है। ताजेवाला के निकट ये नदी हरियाणा राज्य में प्रवेश करती है। नेक्स्ट है, नोगली खड्ड किस स्थान में सतलुज नदी से मिलती है? तो जो नोगली खड्ड है वो रामपुर बुशहर के समीप सतलुज नदी से मिलती है। नेक्स्ट है, पब्बर किसकी सहायक नदी है? जो पब्बर नदी है वो है यमुना नदी की सहायक नदी, और जो अली खड्ड है वो है सतलुज नदी की सहायक नदी। नेक्स्ट है, मंडी शहर किस नदी के बाएं किनारे पर स्थित है? तो जो मंडी शहर है वो ब्यास नदी के बाएं किनारे पर स्थित है। नेक्स्ट, ब्यास नदी कांगड़ा जिले में किस स्थान से प्रवेश करती है? तो संधोल नामक स्थान से ब्यास नदी कांगड़ा जिले में प्रवेश करती है, और ये नदी यानी कि ब्यास नदी कांगड़ा जिले को मीरथल नामक स्थान पर छोड़ती है को छोड़ती है। नेक्स्ट है हमारा बाणगंगा का उद्गम स्थान। तो जो धौलाधार, धौलाधार जो है बाणगंगा का उद्गम स्थान है, यानी कि बाणगंगा भी धौलाधार से ही उद्गम होती है। नेक्स्ट है, गजखड्ड किसकी सहायक नदी है? तो जो गजखड्ड है वो है ब्यास नदी की सहायक नदी। चंद्रभागा किस स्थान को चंबा जिले में छोड़ते हुए जम्मू कश्मीर में प्रवेश करती है? तो संसारी नाला नामक स्थान से चंद्रभागा नदी चंबा जिले को छोड़ते हुए जम्मू कश्मीर में प्रवेश करती है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में बहने वाली किस नदी में सोना पाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है चिनाब। चिनाब नदी में जो है हिमाचल में प्रदेश में बहने वाली नदी है जिसमें सोना पाया जाता है।
नेक्स्ट है, भाखड़ा बांध निर्माण के समय कितने गांव उसमें डूब गए? तो 256 गांव भाखड़ा बांध निर्माण के समय उसमें डूब गए। ऊना सोरो के नाम से किस नदी को जाना जाता है? तो स्वान नदी, जो कि ऊना जिले में बहती है, उसे ऊना सोरो के नाम से जाना जाता है। रावी नदी किस स्थान पर चंबा जिले को छोड़कर जम्मू कश्मीर में प्रवेश करती है? तो ख्याली नामक स्थान पर रावी नदी चंबा जिले को छोड़कर जम्मू कश्मीर में प्रवेश करती है। सोन नदी का उद्गम स्थान, तो जो सोन नदी है उसका जो उद्गम स्थान है वो है सोल सोला सिंगी। नेक्स्ट है हमारा, कौन सी नदी हिमाचल और उत्तराखंड के बीच प्राकृतिक सीमा बनाती है? तो जो कि टोंस नदी, टोंस नदी जो है वो हिमाचल और उत्तराखंड के बीच प्राकृतिक सीमा बनाती है। नेक्स्ट है हमारा, हिमाचल की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद सागर झील किस नदी पर है? तो जो हिमाचल की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद सागर झील वो है सतलुज नदी पर, और इसी नदी पर जो है वो भाखड़ा बांध भी है। तो आप अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में छोड़ सकते हैं। Thank you. अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें।